सिंध के राजा दाहिर के समय से विदेशी आक्रांताओं के विरुद्ध भारतवर्ष का जो युद्ध चला, उसका यशस्वी पर्यवसान छत्रपति शिवाजी महाराज में है। उन्होंने इस देश के आत्मविश्वास को फिर से जगाया। हम यशस्वी हो सकते हैं और विजिगीषु भावना से चल सकते हैं, ये सिद्ध किया। काल सुसंगत समाज रचना के लिए जैसी राजनीति चाहिए, धर्म के आधार पर प्रजा प्रतिपालन का जो कर्तव्य राजा ने करना चाहिए, उसका पुनर्प्रतिष्ठापन किया और आज के समय में भी हमको पथ प्रदर्शक हो, ऐसी अनेक दिशाएँ अपने जीवन के आचरण से और अपने कर्तृत्व से बताई। यहाँ पर वो आए राज्याभिषेक के पश्चात, वो यहाँ पर अपना आत्मसमर्पण करने के लिए उद्युक्त हो गए। समर्पण भाव इतना कि उन्होंने अपने आप को समर्पित करना चाहा। उनके सहयोगी और परिचारक साथ नहीं रहते तो क्या होता बता नहीं सकते। और इसलिए जिसका ऐसा दिगंत कर्तृत्व है, आधुनिक समय तक जिसके रणकौशल और सुराज्य कौशल की कीर्ति देश विदेश के लोग गाते हैं, ऐसे कर्तृत्व संपन्न महाराज का अंतरंग क्या है? अपने लिए कुछ नहीं, सब कुछ समर्पण। राष्ट्र के उत्थान में इसी प्रकार की वृत्ति आवश्यक रहती है और इसलिए कर्तृत्व का पूरा दर्शन होने के बाद, राज्याभिषेक होने के पश्चात भी इस समर्पण भाव का व्यक्त जहाँ पर हुआ, उस स्थान पर छत्रपति शिवाजी महाराज का स्मारक ये सभी देशभक्तों को चिर प्रेरणा का कारण बनेगा और इसलिए यहाँ पर ये शिवाजी मंडप बहुत औचित्यपूर्ण और इस देश के लिए अत्यंत उपकारक कार्य हुआ है।